तेरी मासूमियत ने हमें बंजारा बना दिया क्यों मन भटके तेरी और बार बार कि क्यों मन भटके तेरी और बार बार तुने ऐसा क्या किया कि तेरी मासूमियत ने हमें बंजारा बना दिया हेला फ्रेंट्स मैं सनु कुमार स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में तो दोस्तों आज हम बात करेंगे कि बोर्ड पडिक्षा 2030 का न्यू पैटर्न तो चलिए ज़्यादा देर न करते हुए इसे एकके करके समझने की कोशिज करते हैं फ्रेंट्स यहाँ पर लिखा गया है कि बोर्ड पडिक्षा 2030 का न्यू पैटर्न आज ही जान लो यदि आपका बोर्ड पडिक्षा 2030 में होने वाला है तो हमारे दोर आफ शमझाए कि इस प्डेंट हो या टूएल्ध का अच्ट्टूडेंट हो आपका जो एकजाम होगा आफ 500 मार्ष के होंगे यह तो जान गया है चलिए next प्वांट को देखते हैं यहाँ पे लिखा गया है जिसमें पांच भिसे होते हैं जो परतेक भिसे हं प्रतेक भिसे 100-100 मार्ष के होते है तो फ्रेंट्स परते एक विषय कितने marks के होते हैं तो 100 marks के होते हैं और कुल कितने विषय हैं तो 5 विषय हैं तो 100 गुने 5 कितने हो जाएंगे तो 500 हो जाएंगे तो आपके जो board exam होने वाले हैं कितने marks के होंगे तो 500 marks के होंगे तो friends में उम्मीद करता हूँ कि आप लोग समझ गये होंगे अब चलिए next point को समझने की कोशिस करते हैं यहाँ पर लिखा गया है कि एक भी सय का pattern जानते हैं अब चलिए friends की एक जो भी सय है उसका pattern जानने की कोशिस करते हैं तो friends यहाँ पर लिखा गया है कि full marks 100 होंगे अर्थात यहीरी आपका hindi है तो 100 marks के होंगे English है तो 100 marks के होंगे अब चलिए इससे भी समझने की कोशिस करते हैं यहां पर लिखा गया है कि 50 marks object होंगे और 50 marks subject होंगे अर्था जो आपके विशा है 100 marks के है जिसमें 50 marks object होंगे और 50 marks subject होंगे तो 50-50 कितने हो गया है 200 होंगे तो friends में उम्मीद करता हूँ कि आप लोग यह समझ गया होंगे तो friends में उम्मीद करता हूँ कि आप लोग समझ गया होंगे अब चलिए next point को समझने की कोशिस करते हैं friends यहाँ पर लिखा गया है कि अपजेक्टी 50 marks के होते हैं यह तो जान गया कि अपजेक्टी 50 marks की होते हैं अब चलिए समझने की कोशिस करते हैं कि जो 50 marks है वो कहा कहा से पूछे जाते हैं तो फ्रेंट्स यहां पर लिखा गया है कि अब्जेक्टी 60 पुछे जाएंगे जिसमें 50 का उतर देना होता है प्रेंट्स आपके बोर्ड में 60 अब्जेक्टी रहेंगे जिसमें आपको 50 का उतर देना है जो परतेक एक-एक मार्ज के होंगे तो लिखा हुआ है एक गुने पचास तो कुल कितने हो गए तो पचास मार्ज के हो गए फ्रेंट्स है आपका हिंदी सब्जेक्ट है ठीक है तो उसमें 60 अबजेक्टी रहेंगे जिसमें 35 अबजेक्टी ब्याकरन से पुछे जाएंगे औ ऐसे भी समझ गए होंगे तो यह उसके बाद लिखा गया है कि परतेक विशय में 30 पर अनिवार्ज होता है आपके जो पास सब्जेक्ट है उसमें परतेक सब्जेक्ट में 30 मार्ज लाना अनिवार्ज होता है वारणा फेल हो सकते एक भी नंबर काम आया तो आप छो सकते हैं उसके बाद फिर लिखा गया है कि फरस्ट अर्था जो भी हाल बोड़ या कोई भी गोड़ में स्वकितनेja मार्च पर होते हैं तो ठीरि हंड्ड्रेड मार्च पर होते हैं कितने मार्च पर 300 मार्च यहादी चीसका मार्च 299 ह है तो भी 20 2nd के लाएंगे के फिर उसके बाद लिखा गया इक कीतने मर्स प कालाएंगे तो फ्रेंट के लिखा गया है कि 225 मर्स यदि आपका मर्स 225 से लेकर 29 समय मैं तो आप abilities के सिर्म डिम Bennett fresh उसके से लेकर दूसर चोबिस के बीच में मार्ष है तो भी आप थर्ड का लाईएगा यदि दूसर पचीस से लेकर दूसर निनानवे के बीच में यदि आपका मार्ष है तो आप सेकेंड का लाईएगा और तीन सो से उपर आपका जितना मार्ष चाल जाए तो आप फर्स्ट का ला समझ गए होंगे और उमीदे भी करते हैं कि आप लोग ये वीडियो काफी अच्छा लगा होगा ये दि वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को दावाना ना भूले तब तक लिए जैहिं